ये माया अंधकार का स्वरूप है। आदित्य वर्णन तमसः परस्तात्। क्योंकि हम लोग भगवान से विमुख हैं, इसीलिए माया ने हमको दबोचा हुआ है और इसीलिए हम इस माया के संसार में आए हुए हैं। विमुखता उसका कारण है। हम क्यों आए? क्योंकि हम भगवान की ओर पीठ किए हुए हैं। और कैसे निकलेंगे? उसका उल्टा कर दो। भयं द्वितीयाभिनिवेश तस्यादीशादपे तस्य विपर्ययो स्मृतिः। तन्मायया तो बुधा भजेत्तं भक्त्यैकयेशं गुरुदेवतात्मा। वेद व्यास ने कहा कि हम जीव गलत दिशा में आनंद खोज रहे हैं। आनंद भगवान में है, हम उसे संसार के पदार्थों में खोज रहे हैं। जैसे मान लो आपको जाना है संबलपुर से राउरकेला। अब राउरकेला उत्तर की दिशा में, आप दक्षिण बालांगीर की ओर जा रहे हैं, राउरकेला दूर होता जा रहा। इसी प्रकार से आनंद के लिए भी हम उल्टा भाग रहे हैं। हम जानते ही नहीं कि हमारी आत्मा जो आनंद चाहती है वो कहां से मिलेगा। और ये जो हमारे ऊपर अज्ञान हावी हो गया, इसका कारण ये है कि हम भगवान से विमुख हो गए। मान लो ये भगवान है और ये जीव है, इसको कहेंगे सन्मुखता, और जीव विमुख है, भगवान की ओर पीठ किए हुए है। अब भगवान आनंद स्वरूप तो है, प्रकाश स्वरूप भी है, ज्ञान स्वरूप भी है। देखिए वो प्रकाश का पुंज है सामने। यदि हम प्रकाश की ओर पीठ कर लेंगे, हमको सामने क्या मिलेगा? अपनी परछाई, यानी अंधकार। आपने प्रकाश से विमुखता की तो अंधकार मिला। कृष्ण सूर्य सम माया है अंधकार। तो इसीलिए वेद आदि ने कहा कि हम प्रकाश स्वरूप भगवान से विमुख हुए, अंधकार रूपी माया ने इस जीव को दबोच लिया।
इसीलिए हम इस संसार में हैं, माया के संसार में। कभी-कभी लोग प्रश्न करते कि स्वामी जी हम यहां क्यों आए। विद्यार्थी लोग ज्यादा प्रश्न करते, बड़े लोग तो अपनी मान्यता बना ली, अब माया के संसार में है तो क्या करें। लेकिन विद्यार्थी लोग ज्यादा जिज्ञासु होते हैं। तो अगर हम कभी भी कॉलेज में प्रवचन दें, ये प्रश्न जरूर उठता है कि हम संसार में क्यों आए। एक बार एक नगर में हमारा प्रवचन चल रहा था, तो एक विद्यार्थी सुनने आता था। जब प्रवचन श्रृंखला पूर्ण हुई, उसने कहा, स्वामी जी आपका अगला प्रवचन अमुक शहर में होगा, क्या हम आपके साथ आ सकते हैं? हम भी श्रमदान करेंगे, सेवा करेंगे और आपका सानिध्य लाभ भी मिलेगा, सत्संग भी मिलेगा। हमने कहा जरूर, हमारा क्या जाता, आओ। तो अब वो रविवार का प्रवचन थोड़ा जल्दी खत्म हो गया। शाम को समय था, गर्मी के दिन थे, हम टहलने निकले विद्यार्थी के साथ। तो विद्यार्थी ने ये प्रश्न कर दिया कि स्वामी जी हम लोग यहां क्यों आए? यहां माने भानुपाली में नहीं, संसार में क्यों आए? अब हमने सोचा क्या उत्तर दें। सामने एक सिनेमा हॉल था। हमने विद्यार्थी से पूछा, तुम्हारे पास टिकट के पैसे हैं? उसने कहा है। हमने कहा जाओ दो टिकट खरीद लो। अब वो टिकट लेके आ गया। तो नाइट शो चल रहा था। हम दोनों गए अंदर। पूरा अंधकार था हॉल में। एक व्यक्ति टॉर्च लेके देख रहा था। उसने हमारी टिकट को देखा और टॉर्च की बीम के साथ इशारा किया, ऊपर चढ़ जाओ। वहां पर दूसरा आदमी टॉर्च लेके खड़ा था। उसने टॉर्च के साथ इशारा किए, दो खाली सीटों पर बैठ जाओ। तो विद्यार्थी और मैं वहां जाके बैठ गए। अब पिक्चर तो प्रारंभ हो गई थी, तो तमाम ड्रामा चल रहा था। लगभग 20 साल पुरानी बात है, अब टेक्नोलॉजी बदल गई है ना। तो उस समय वो सेल्यूलॉइड स्लाइड आती थी, एक सेकंड में आठ, और सफेद लाइट को फेंका जाता था, तो लाइट रंगों को पकड़कर स्क्रीन पर गिरती थी।
अब वो हीरो है, हीरोइन है, विलन है, कार चेज, एरोप्लेन चेज, तो वो विद्यार्थी तो पिक्चर के प्लॉट में तल्लीन हो गया। पंद्रह मिनट निकले, वो मस्ती से देख रहा था, भूल गया कि मेरे बगल में बैठा हुआ और यहां पर क्यों आया है। तो मैंने देखा इसकी तो विस्मृति हो गई। मैंने कहा है, उसने कहा चुप। मैंने कहा सुनो, डिस्टर्ब मत करो। अब मैंने उसके हाथ की उंगली पकड़ी और खींचा तो होश आया। ओह स्वामी जी। मैंने कहा भाई हम यहां क्यों आए सिनेमा हॉल में? अब ये वही विद्यार्थी था जिसने पंद्रह मिनट पहले मुझसे प्रश्न किया था, हम यहां संसार में क्यों आए? तो हमने अब उल्टा दिया ना, उससे प्रश्न किया हम यहां क्यों आए, उसकी बुद्धि तो फेल हो गई। मैंने कहा घबराओ मत, अब बाहर चलो, तुमको अपने प्रश्न का उत्तर समझ में आएगा। जब बाहर गए तो बताया देखो अंदर तुम सब भूल गए थे, स्वामी जी बगल में है, मैं सत्संग के लिए आया हूं, और वो जो सफेद लाइट रंगों को पढ़ के स्क्रीन में गिर रही थी उसमें तुमको सत्य का भ्रम हो गया था, ये हीरो हीरोइन इत्यादि। तो ये भ्रम की उत्पत्ति क्यों हुई? क्योंकि सिनेमा हॉल में अंधकार था, अंधकार से भ्रम हो गया। अगर मैनेजर आके मेन स्विच को ऑन कर दे, तत्काल सबके भ्रम की निवृत्ति हो जाएगी। अच्छा शो खत्म, मेरा चप्पल कहाँ है उसको लो, चाबी तो नहीं गिर गई, सबसे पहले स्कूटर स्टैंड में पहुंचो। अब सब वास्तविकता में आ गए। तो भ्रम का कारण बना अंधकार। इसी प्रकार से भगवान तो प्रकाश स्वरूप है, ये माया अंधकार का स्वरूप है। आदित्य वर्णन तमसः परस्तात्। तो क्योंकि हम लोग भगवान से विमुख हैं, इसीलिए माया ने हमको दबोचा हुआ है और इसीलिए हम इस माया के संसार में आए हुए हैं। विमुखता उसका कारण है। हम क्यों आए? क्योंकि हम भगवान की ओर पीठ किए हुए हैं। और कैसे निकलेंगे उसका उल्टा कर दो। लेकिन अभी तो हम यहां पर हैं और एक बार माया के अंडर में हम लोग आ गए तो सब गड़बड़ हो गया।